टॉपिक है types of cash book. Cash book जो है वो चार तरीके की हो सकती है, single column cash book, double column cash book, triple column cash book और पेटी कैश बुक। तो सबसे पहले हम सिंगल कॉलम कैश बुक को करेंगे। सिंगल कॉलम कैश बुक का फॉर्मेट बिल्कुल एक अकाउंट की तरह होता है और यहाँ पर एक ही अमाउंट के लिए एक एक कॉलम जो है दोनों साइड में बनाया जाता है। जो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड होती है उसको हम डेबिट साइड बोलते हैं, जिसमें कि कैश से रिलेटेड रिसिप्ट्स लिखी जाती है। राइट हैंड साइड को क्रेडिट साइड कहा जाता है, जिसमें कैश से रिलेटेड पेमेंट्स जितनी भी हुई है वो लिखी जाती है। इसका फॉर्मेट इस तरीके का होता है। तो सबसे पहले होता है डेट का कॉलम, फिर है पार्टिकुलर्स, फिर है वाउचर नंबर, फिर है लेजर फोलियो, फिर है अमाउंट, अगेन फिर day date, particulars, voucher number, ledger folio और अमाउंट। तो यहाँ पर सबसे जो पहला कॉलम है वो डेट का है, जिसमें हम डेट, मंथ और ईयर लिखते हैं, जिसमें भी ट्रांजैक्शन वो हुई है। दूसरा कॉलम पार्टिकुलर्स का कॉलम है, इसमें उस खाते का नाम लिखा जाता है जिससे हमें कैश जो है वो मिला है या कैश की हमने पेमेंट की है। वाउचर नंबर जो है ये वो डॉक्यूमेंट होता है जो कि सपोर्ट करता है कि बिजनेस में कोई ट्रांजैक्शन हुई है। हर एक वाउचर के नंबर जो है वो लगे होते हैं और यहाँ पर उसको रिकॉर्ड किया जाता है। लेजर फोलियो, इस कॉलम में लेजर की वो पेज नंबर रिकॉर्ड की जाती है जहाँ पर हमें यहाँ से जो है पोस्टिंग करनी है लेजर में। अमाउंट में हम अमाउंट का कॉलम में अमाउंट ही लिखते हैं, डेबिट और क्रेडिट साइड में दोनों साइड में अमाउंट के कॉलम जो है वो लिखे जाते हैं। कुछ एक पॉइंट्स भी ध्यान रखने की ज़रूरत है जब इस कैश बुक को बनाया जाता है कि कैश बुक जब बनाई जा रही है तो ये एक कैश अकाउंट की तरह काम करता है और जो कि एक रियल अकाउंट होता है। तो रियल अकाउंट के रूल ही यहाँ पर लागू होता है, debit what comes in and credit what goes out. अगर ओपनिंग बैलेंस हमें गिवन है तो वो डेबिट साइड में टू बैलेंस बीडी करके लिखा जाता है। सिंगल कॉलम कैश बुक जब बनाई जा रही है तो चेक रिसीव्ड और गिवन जो है या डिस्काउंट, कैश डिस्काउंट अलाउड और रिसीव्ड, उसको यहाँ पर नोट नहीं किया जाता, उनके लिए अलग से लेजर में जो है खाते खोले जाते हैं। कैश बुक जब मेंटेन की जा रही है तो लेजर में कैश अकाउंट खोलने की हमें कोई ज़रूरत नहीं होती है। और जब कोई एंट्री कैश में रिकॉर्ड की जाती है तो उस एंट्री की कॉरेस्पॉन्डेंस एंट्री हम लेजर में जो है रिकॉर्ड करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर दो हज़ार रुपये हमें गोपाल से मिले तो हम जब दो हज़ार रुपये मिले हैं कैश बुक के डेबिट साइड में गोपाल लिखते हैं, तो इसी तरीके से गोपाल के अकाउंट में लेजर में जा कर के हम जो है कैश वहाँ पर लिखते हैं। तो इस तरीके से जो है पूरा करते हैं हम अपनी एंट्री को। Balancing of cash book and carry forward. तो कैश बुक को किस तरीके से हमें बैलेंस करना चाहिए, हम इसको डेली, वीकली और मंथली बेसिस पर जब भी बिजनेस की जैसी नीड हो इसका बैलेंस जो है कर सकते हैं और टैली कर सकते हैं कि हमारे पास जो कैश बॉक्स में बैलेंस बचा है कैश का और जो बुक शो कर रही है क्या वो सेम है। कुछ एक पॉइंट्स यहाँ पर भी ध्यान रखने की ज़रूरत है, जैसे कि जो डेबिट बैलेंस इसका होगा वो हमेशा ही ज़्यादा होगा क्रेडिट साइड से, यानी कि पेमेंट साइड से, और डिफरेंस को हम बाय बैलेंस सीडी करके लिखते हैं। ये जो डिफरेंस होता है ये एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि क्लोजिंग बैलेंस होता है और नेक्स्ट ईयर ये या नेक्स्ट पीरियड में इसको हम ओपनिंग बैलेंस मानते हैं, टू बैलेंस बीडी करके हम अपनी कैश बुक को जो है स्टार्ट करते हैं। Cash book always show a debit balance. अब एक क्वेश्चन ये अराइज होता है कि कैश बुक हमेशा ही डेबिट बैलेंस कैसे शो करती है, क्योंकि देखिए कोई भी बिजनेसमैन जितना उसके पास कैश अवेलेबल है उससे ज़्यादा वो कैश पेमेंट नहीं कर सकता, और अगर उसके पास कैश की शॉर्टेज है और वो बाहर से पैसा लेकर के पेमेंट्स करता है तो सबसे पहले जब उसने बाहर से भी पैसा लिया है उसको भी रिसीट साइड में जो है नोट किया जाएगा, उसके बाद उसकी पेमेंट जो है की जाएगी। ये रीज़न है कि हमेशा ही जो हमारी कैश बुक होती है वो डेबिट बैलेंस शो करती है। नेक्स्ट है हमारी डबल कॉलम कैश बुक। तो डबल कॉलम कैश बुक जो है वो तीन टाइप की हो सकती है। इसमें सबसे पहले है cash and discount column, bank and discount column, cash and bank column. तो फर्स्ट इसमें है double column cash book having cash and discount column. Normally क्या होता है कि कैश डिस्काउंट अलाउ भी किया जाता है, रिसीव भी किया जाता है जब कैश में हम पेमेंट करते हैं, और जब हमें मिलता है कैश तब हम जो है डिस्काउंट अलाउ करते हैं। ऐसे में ये ज़रूरी हो जाता है कि जब हम कैश की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो साथ ही साथ हमें डिस्काउंट की भी रिकॉर्डिंग जो है उसी प्लेस पर करनी चाहिए। इसीलिए डबल कॉलम कैश बुक जो है यूज़ की जाती है ताकि इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जा सके। इस बुक की वैल्यू जो है डबल कॉलम कैश बुक की वैल्यू और भी ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एक एडिशनल कॉलम डिस्काउंट का होता है दोनों ही side. Cash discount allowed. Discount जो है कस्टमर को तब दिया जाता है जब कस्टमर या तो इमीडिएटली पेमेंट कर दे या कुछ स्पेसिफिक टाइम के बाद पेमेंट कर दे। फॉर एग्जांपल अगर टेन थाउजेंड की गुड्स जो है सेल की गई है एक्स को first March two thousand seventeen, तो उसको ये कहा जाता है कि अगर आप अभी के अभी पेमेंट करेंगे तो आपको पाँच परसेंट कैश दिया जाएगा और अगर आप एक महीने के अंदर पेमेंट करेंगे तो टू परसेंट आपको कैश दिया जाएगा। अब सपोज़ वो अगर अभी के अभी पेमेंट कर देगा तो उसको हम जो है फाइव परसेंट कैश देंगे, यानी कि उससे टोटल कैश हमें मिलेगा नाइन्टी फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड का उस उस व्यक्ति को बेनिफिट हो जाएगा जो कि बिजनेसमैन के लिए एक तरीके से लॉस हम कह सकते हैं। इसी तरीके से कैश की पेमेंट जब हम करते हैं तो हमें डिस्काउंट जो है मिल भी सकता है। सपोज़ अगर हम किसी व्यक्ति को मान लीजिए पेमेंट करते हैं और हमारे हमारे को भी इस तरीके की कंडीशन उन्होंने बताई है कि अगर आप एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में पेमेंट करते हैं तो आपको कैश जो है दिया जाएगा। तो जब हम वो पेमेंट करेंगे उस टाइम पीरियड के अंदर तो वो डिस्काउंट जो है हमें मिलता है। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए गुड्स जो है परचेज़ की हुई थी वाई से फिफ्टीन थाउजेंड की और वाई ने ये कहा कि अगर आप विद इन वीक पेमेंट करेंगे तो आपको फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और हम विद इन वीक अगर पेमेंट कर देते हैं तो वहाँ पर हमें पेमेंट करना पड़ेगा फोर्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी और सेवन फिफ्टी का जो है हमें डिस्काउंट एक तरीके से मिलेगा। तो जब डिस्काउंट दिया जाता है तो उसको इस तरीके से यहाँ पर शो किया जाता है। देखिए सबसे पहला कॉलम रहेगा डेट का, फिर रहेगा आपका पार्टिकुलर्स का, फिर रहेगा वाउचर नंबर, लेजर फोलियो। आप देखिए कैश के साथ साथ एक और नया कॉलम आ गया है डिस्काउंट अलाउड।
और फिर है कैश का कॉलम, फिर date, particulars, voucher number, ledger folio, discount received. यहाँ पर हम डेबिट साइड में डिस्काउंट अलाउड लिख रहे हैं क्योंकि जब भी कोई पेमेंट हमें मिलेगी और हम डिस्काउंट देंगे तो वो डिस्काउंट अलाउड होगा, और जब हम पेमेंट करेंगे तो हमें जो डिस्काउंट मिलेगा उसको डिस्काउंट रिसीव्ड बोला जाता है। तो यहाँ पर कैश बैलेंस का फिर लास्ट में कॉलम होगा। अगर हम किसी को कैश डिस्काउंट देते हैं, मान लीजिए पिछला ही एग्जाम्पल अगर हम ले ले कि कैश अगर मान लीजिए एक्स को हमने दस हज़ार की सेल की थी और उसने जो है अब हमें पेमेंट करी है एक महीने के अंदर, तो एक महीने में हम उसको टू परसेंट ही देंगे। तो टेन थाउजेंड पे टू परसेंट कितना डिस्काउंट दिया हमने उसको, टू हंड्रेड, और कैश कॉलम में हमने लिखा नाइन्टी एट हंड्रेड। तो इस तरीके से जो है हम यहाँ पर कैश डिस्काउंट की ट्रीटमेंट करते हैं। टोटलिंग the cash discount, ये भी यहाँ पर ध्यान रखने की ज़रूरत है कि कैश बुक जब हम मेंटेन कर रहे हैं तो वहाँ पर जो डिस्काउंट के हमारे कॉलम होते हैं उनको सिर्फ टोटल किया जाता है, उनका बैलेंस नहीं निकाला जाता। कैश कॉलम की तरह जैस, जैसे कि हमारे कैश के जो वहाँ पर कॉलम है रिसीट और पेमेंट के, तो उनको हम बैलेंस करते हैं, बट हमारे जो डिस्काउंट के कॉलम है सिर्फ उनको हम टोटल करते हैं, उनका बैलेंस नहीं निकालते। और इस टोटल को बाद में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं लेजर में जो हमने डिस्काउंट अलाउड का खाता खोला हुआ है या डिस्काउंट रिसीव्ड का खाता खोला हुआ है वहाँ पर, क्योंकि डिस्काउंट अलाउड और डिस्काउंट रिसीव्ड ये जो है दो अलग-अलग खाते होते हैं, तो यहाँ पर इनका बैलेंस हम नहीं करते। नेक्स्ट हमारे पास है double column cash book having bank और डिस्काउंट कॉलम। अब हमारे पास दूसरी बुक जो है इस तरीके की हो सकती है जिसमें कि आ, सिर्फ हमारे पास दो कॉलम है और वो कॉलम है हमारे पास एक बैंक का और एक डिस्काउंट से रिलेटेड कॉलम, यानी कि यहाँ पर कैश का कॉलम नहीं होगा। ये, ये कब होता है क्योंकि जनरली बिजनेसमैन क्या सोचते हैं कि अगर हम कैश में ज़्यादा डील करेंगे तो वहाँ पर कैश के गबन होने की संभावना एम्प्लॉयज़ के द्वारा ज़्यादा रहती है। इस रिस्क से बचने के लिए जो बिजनेसमैन है वो ये पॉलिसी अपनाते हैं कि जितना भी कैश रिसीट होता है बिजनेस में एक दिन में, उसको डेली बेसिस में हम हर रोज़ जो है चेक इशू करके बैंक में जमा करा देंगे। और इसी तरीके से जो है जो पेमेंट होंगी वो भी हम सारी जो है बैंक के थ्रू ही चेक इशू करके करेंगे। तो इस कैश बुक को हम ये कह सकते हैं कि ये जो कैश बुक है वो ऐसी कैश बुक है जो कि बैंक और डिस्काउंट कॉलम एक तरीके से रखती है। तो ऐसे में बिजनेसमैन को क्या करना पड़ेगा, एक करंट अकाउंट जो है बैंक में खोलना पड़ेगा। इस करंट अकाउंट पे बैंक जो है कोई भी इंटरेस्ट या कोई भी एक्स्ट्रा बेनिफिट बिजनेसमैन को नहीं देता है। उल्टा बैंक करंट अकाउंट खोलने के लिए कुछ चार्जेस जो है लेता है बिजनेस से, क्योंकि बैंक उनको कुछ सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर। तो ये जब हम कैश बुक तैयार करते हैं तो हमें कुछ एक रूल्स जो है उनको फॉलो करना होता है। अब क्योंकि यहाँ पर कैश का कॉलम तो है नहीं, बैंक का कॉलम है, तो बैंक अकाउंट जो है वो एक पर्सनल अकाउंट होता है, इसीलिए यहाँ रूल भी पर्सनल अकाउंट से रिलेटेड जो है यूज़ किया जाता है, debit the receiver and credit the giver. इसके हिसाब से जो है हम ट्रांजैक्शन यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे। और मान लीजिए जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई कैश में पेमेंट की जाएगी बिजनेस की तरफ से तो बिजनेस क्या हो गया, गिवर, तो उसको क्रेडिट में लिखेंगे। अगर बिजनेस में कोई पेमेंट आती है तो आ, कैश कॉलम होने की वजह से बिजनेस क्या हो गया, रिसीवर हो गया, क्योंकि यहाँ पर बैंक में हमने वो पेमेंट जमा करानी है। यानी कि कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि पहले वाली कैश बुक की तरह ही यहाँ ट्रीटमेंट करनी है, बट थोड़ा सा इन्होंने हमें बता समझाने के लिए ये लिखा है, या ये कहिए कि आप उलझ भी सकते हैं इसमें कि बैंक अकाउंट एक पर्सनल अकाउंट है। बाकी ये है कि जैसे ही हम पिछली कैश बुक बनाई है वैसे ही इस कैश बुक को भी बनाते हैं। सारी की सारी रिसीट यहाँ पर जो यानी कि जो भी होगी, या तो वो कैश में होगी, अगर वो कैश में रिसिप्ट आई है हमारे पास तो हम उसको बैंक में जमा करा देंगे, और अगर वो चेक में आई है तो भी उसको बैंक में जमा करा देंगे। और दोनों ही रिसीट्स को हम इसके डेबिट साइड में लिखेंगे, क्योंकि बिजनेस क्या है, वो रिसीवर है, तो रिसीवर होने के नाते उसको डेबिट साइड में लिखा जाएगा इस तरीके से। क्योंकि यहाँ पर ये मान के चला जाता है कि जो भी कैश चेक जो है बिजनेस को मिले वो सेम डे पे ही बैंक में जमा करा दिया और सेम डे में ही हमारे बैंक ने उनसे पैसा कलेक्ट कर लिया। जितने भी यहाँ पर पेमेंट की जाएगी उसको क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा बैंक कॉलम के। अगर मान लीजिए चेक जो है वो डिसऑनर हो जाता है एक परसेंट, चेक जो है हमने हमें किसी कस्टमर ने दिया और हमने उसको आगे बैंक में जमा करा दिया और वो बैंक में जाके डिसऑनर हो गया, उस व्यक्ति के खाते में अगर पैसा नहीं था तो हमने अब डेबिट में इसको रिकॉर्ड किया हुआ है, तो अब इसकी उल्टी एंट्री जो है हम करेंगे, यानी कि हम बैंक कॉलम में क्रेडिट साइड में उतना ही अमाउंट जो है दिखा देंगे। यहाँ पर डिस्काउंट जो है उसको भी उसी तरीके से ट्रीट किया जाता है। अगर मान लीजिए बिजनेस की तरफ से डिस्काउंट दिया जा रहा है तो डिस्काउंट अलाउड खाते में लिखा जाएगा, अगर बिजनेस को डिस्काउंट मिल रहा है तो डिस्काउंट रिसीव्ड वाले खाते में जो है लिखा जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई डेटर अगर पेमेंट करता है तो वो डेटर को अगर हम डिस्काउंट देते हैं तो क्या होना चाहिए एंट्री हमारा, अगर वो हमें चेक दे रहा होता तो हमारी एंट्री होती बैंक अकाउंट टू जो भी ये व्यक्ति होता डेटर अकाउंट। तो ये जो डिस्काउंट हमने उसको दिया है ये उसके लिए बेनिफिट है, इसीलिए वो क्रेडिट कर रहा है, बट बिजनेस के लिए वो खर्चा है। तो हम तो क्या एंट्री वहाँ पर करते हैं चेक आने के बाद कि हमने वो चेक बैंक में जमा कराया, bank account debit discount allowed debit to debtor, but debtor अपने यहाँ पर इस तरीके से इसको रिकॉर्ड करेगा। बैंक चार्जेस जो यहाँ पर होंगे, अगर बैंक लेता है, जैसे कि ऊपर इन्होंने बताया कि बैंक कुछ चार्जेस लेता है तो उसको भी बैंक कॉलम के क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा। छोटी छोटी जो हमारी पेमेंट्स होती है जैसे कि पोस्टेज, टेलीग्राम, कन्वीनियंस, स्टेशनरी, इन सब की पेमेंट हमें चेक से जो है करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके लिए एक सेपरेट बुक मेंटेन करते हैं जिसको हम पैटी कैश बुक का नाम।